जय श्री कृष्णा। घर में झाड़ू कब लगाना चाहिए? घर में झाड़ू कैसे रखें? घर में झाड़ू कैसे लगाएँ? घर में झाड़ू कहाँ रखना चाहिए? और झाड़ू के शगुन या अपशकुन और झाड़ू किस दिन खरीदें? आइए आज बात करते हैं वास्तुशास्त्र के अनुसार ये सारे झाड़ू से संबंधित काम कब करने चाहिए, किस तरह करने चाहिए, झाड़ू कहाँ रखनी चाहिए, इन बातों पर चर्चा करते हैं। मेरा ये वीडियो माताओं और बहनों के लिए विशेष अहमियत रखता है, इसलिए सभी माताओं बहनों से निवेदन करना चाहूँगा कि वीडियो को शुरू से लेकर अंत तक ज़रूर सुने तथा सभी लोगों को शेयर करें, जितने भी आपके जानकार हैं उन सबको शेयर करें ताकि वास्तुशास्त्र के अनुसार कहाँ झाड़ू रखना चाहिए ये सब आपको पता चल जाए। लोग अपने जीवन में धन की देवी माँ लक्ष्मी को खुश करने के लिए पूरा दिन पूजा पाठ और बाकी चीज़ों में लगा देते हैं, लेकिन उनको ये पता नहीं होता कि घर में रखी हुई वस्तुओं में से माँ लक्ष्मी का आशीर्वाद भी प्राप्त किया जा सकता है। हमारे घरों में बहुत सी ऐसी चीज़ें होती हैं जिनसे कोई ना कोई वास्तुशास्त्र जुड़ा हुआ होता है। ऐसी ही एक वस्तु है आपके घरों में पाई जाने वाली झाड़ू। झाड़ू चाहे बांस की हो, चाहे फूल झाड़ू हो या अन्य किसी प्रकार की झाड़ू हो, झाड़ू आखिर झाड़ू होती है। क्या आप जानते हैं कि साधारण सी दिखने वाली झाड़ू भी आपको धनवान बना सकती है, आपको करोड़पति और कंगाल बना सकती है? जी हाँ, ऐसा मुमकिन है, बशर्ते कि आप अपने घर में झाड़ू कहाँ रखते हैं। आपको ये बता दें कि वास्तुशास्त्र के अनुसार झाड़ू और लक्ष्मी में गहरा नाता है। झाड़ू के साथ और भी बहुत सी धार्मिक मान्यताएं जुड़ी हुई हैं। हम और आप बचपन से ये सुनते हुए भी आए हैं कि झाड़ू का अपमान कभी नहीं करना चाहिए। बड़े बुजुर्ग हमें यही बताते थे कि झाड़ू से किसी को मारना नहीं चाहिए और ना ही झाड़ू को कभी सीधा खड़ा करके रखना चाहिए। इन सब बातों के पीछे एक वजह थी जो शायद आपको पता नहीं हो। दरअसल शास्त्रों में बताया गया है कि जिस घर में झाड़ू का अपमान होता है वहाँ कभी माँ लक्ष्मी का वास नहीं होता है। जहाँ झाड़ू को कहीं भी रखें या फेंक दिया जाता है उस घर में सदैव आर्थिक हानि होती है, ऐसी मान्यता है। तो आइए आपको मैं बताता हूँ कि झाड़ू कैसे बना सकता है आपको मालामाल और कैसे कर सकता है आपको कंगाल।
ये इन बातों का आप ध्यान रखेंगे तो सदैव सुखी रहेंगे। शाम या रात के समय कभी झाड़ू नहीं निकालना चाहिए। शास्त्रों में भी इस प्रकार की मनाही की गई है। दूसरी बात आती है कि झाड़ू को ऐसी जगह छिपा कर रखना चाहिए जहां किसी की भी नज़र ना पड़े। तीसरी बात यह है कि झाड़ू को हमेशा उत्तर दिशा की ओर रखना चाहिए। और चौथी बात, डाइनिंग हॉल में झाड़ू नहीं रखना चाहिए। ऐसा करने से स्वास्थ्य संबंधी समस्याएं आती हैं। और पांचवी बात झाड़ू से संबंधित है कि बेडरूम में झाड़ू नहीं रखना चाहिए, इससे संबंधों में खटास आता है। और छठी बात है, झाड़ू के ऊपर पैर कभी भी नहीं रखना चाहिए या झाड़ू को कूदकर लांघना नहीं चाहिए। और सातवीं बात झाड़ू से संबंधित है कि झाड़ू को खड़ा करके नहीं रखना चाहिए, इससे घर में क्लेश होता है। और आठवीं बात झाड़ू से संबंधित ये है कि झाड़ू को जलाने से बचें, इससे धन की देवी माँ लक्ष्मी नाराज हो जाती है। और नौवीं बात यह है कि झाड़ू को घर से बाहर या खुले में नहीं रखना चाहिए, इससे चोरी का डर बना रहता है। और दसवीं बात मैं बताना चाहता हूँ कि नए घर में पुराना झाड़ू लेकर नहीं जाना चाहिए। और ग्यारहवीं बात जो मैं बताना चाहता हूँ वो ये है कि जब भी नई झाड़ू खरीदें हमेशा कृष्ण पक्ष में ही खरीदें, शुक्ल पक्ष में झाड़ू नहीं खरीदना चाहिए। और बारहवीं बात जो बताना चाहता हूँ वो ये है कि झाड़ू से किसी को भी नहीं मारना चाहिए, विशेषकर गाय को तो कभी भी नहीं मारें। यदि आप इन सब बातों का ध्यान रखते हैं तो आपके घर में माँ लक्ष्मी की कृपा हमेशा बनी रहेगी। और यदि आप इस इन बातों का उल्लंघन करते हैं तो फिर आप समझते हैं क्या होने वाला होगा। वीडियो पसंद आता है सभी लोगों को शेयर कीजिएगा और लाइक तथा कमेंट ज़रूर कीजिएगा और हमारी चैनल dosathitv को ज़रूर सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकॉन को दबा दीजिए ताकि आने वाले हर वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिलता रहे। आज की जानकारी कैसी लगी हमारे कमेंट बॉक्स में जाकर के ज़रूर बताइएगा। जय श्री कृष्णा।